14 सितंबर को देश भर में हिंदी दिवस मनाया जा रहा है। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने हिंदी को आधिकारिक भाषा के रूप में अपनाया था, इसलिए हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है। हिंदी दिवस के मौके पर शिमला के गेयटी थिएटर में भाषा व संस्कृति विभाग के द्वारा कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें शहरी विकास मंत्री ने मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत की। इस दौरान हिंदी में उत्कृष्ट काम करने वाले अधिकारियों और कर्मचारियों को सम्मानित किया गया। मंत्री सुरेश भारद्वाज ने कहा कि हिंदी को जो स्थान प्राप्त होना चाहिए वह प्राप्त नहीं है। सुरेश भारद्वाज ने कहा कि विशाल राष्ट्र के स्वाभिमान को जगाने के लिए हिंदी बहुत जरूरी है। हिंदी वैज्ञानिक भाषा है। आज जो अंग्रेजी जानता है उसे बड़ा विद्वान माना जाता है। हिंदी भाषा हमारी राष्ट्रभाषा है। भारत तभी विकसित हो सकेगा जब हिंदी का प्रयोग ज्यादा से ज्यादा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि आज हर स्तर पर हिंदी को बढ़ावा देने की आवश्यकता है। शांता कुमार की सरकार ने 1978 में राजकार्यों में हिंदी के प्रयोग के आदेश दिए थे, लेकिन आज भी परीक्षाओं के इंटरव्यू अंग्रेजी में लिए जाते हैं। उच्च न्यायालय न्यायिक प्रक्रिया में अंग्रेजी का प्रयोग किया जाता है। शिक्षा में भी हिंदी को जो स्थान प्राप्त होना चाहिए वह प्राप्त नहीं है। इसी के साथ उन्होंने कहा कि न्याय व्यवस्था में हिंदी का प्रयोग होना चाहिए।
हिंदी हिमाचल प्रदेश में 1978 में तत्कालीन मुख्यमंत्री शांता कुमार जी के आदेशों के अनुसार सभी विभागों में राज्य कार्य की जो है वो भाषा के रूप में प्रयोग होनी चाहिए, ऐसा आदेश हुआ था। लेकिन कालांतर में जो है वो हिंदी का वर्चस्व बन नहीं पा रहा है, क्योंकि जब तक इंटरव्यूज़ की जो है वो भाषा हिंदी या अन्य भाषा नहीं हो जाती है और हमारी जो शिक्षा नीति है उसमें भी मातृभाषा और राजभाषा को जो है वो उचित जो है वो बोलचाल का स्थान नहीं मिलता है, तब तक पूर्ण रूप से हिंदी जो है वो राजकार्य में जो है वो उपयोग नहीं हो रही है। देखिए, आज भी उच्च न्यायालय और यहाँ तक कि जो निचले न्यायालय हैं वहाँ की भाषा जो है वो अंग्रेज़ी है। जब तक न्याय व्यवस्था जो है वो राजभाषा में नहीं होगी तब तक जो है वो मैं समझता हूँ कि हिंदी राष्ट्रभाषा के रूप में जो है वो उस स्तर को प्राप्त कर सकेगी जिस स्तर को उसे प्राप्त करना चाहिए। राजकार्य में तो हिंदी का प्रयोग होना ही चाहिए, लेकिन बाकी भी जो राज्य से संबंधित काम है उसमें भी हिंदी का प्रयोग हो, ये आवश्यक है।
N1Live की स्पेशल रिपोर्ट।